नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है IND Hindi tech channel में। दोस्तों, phonepe की तरफ से safe card launch किया गया है। आज के इस वीडियो में आप लोग इसी के बारे में जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक और ध्यान से देखिएगा। देखिए, safe card से ही स्पष्ट होता है कि आपके कार्ड को phonepe अब सेफ रखेगा। अब सेफ कैसे रखेगा आगे की वीडियो में बात करेंगे, कैसे ये काम करेगी ये भी बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से एक नया गाइडलाइन जारी किया गया था और सभी को ये सूचित कराया गया था, जितने भी प्लेटफॉर्म है पेमेंट संबंधित उनको ये सूचित कराया गया था कि अब ग्राहकों के कार्ड जो है आप ऐसे सेव नहीं रख सकती हैं। tokenization पेमेंट आप लोग सुने होंगे, जानते ही होंगे अगर आप चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे तो। तो यही safe card जो है tokenization के तहत लॉन्च किया गया है। उसमें होगा क्या कि phonepe पर अब जो भी कार्ड अपना सेव करोगे वह कार्ड एक टोकन के फॉर्मेट में सेव होगा, यानी यूनिक नंबर होगा उसमें। आपका कार्ड डिटेल वहां पर phonepe पर सेव नहीं होगा, बल्कि आपके कार्ड नंबर से एक टोकन जनरेट किया जाएगा और वही टोकन नंबर से आपका पेमेंट होगा और वही tokenization system के माध्यम से आप लोग अपना पेमेंट कर सकेंगे। और वो जो यूनिक नंबर रहता है, यूनिक कोड रहता है, उसे ही टोकन कहा जाता। यूनिक कोड से आपका कार्ड वहां पर सेव रहेगा, जिसे कोई रीड नहीं कर सकता, कोई एक्सेस नहीं कर सकता। तो 31 दिसंबर 2021 तक rbi ने बताया था कि सभी को ये सुविधाएं लागू कर देनी है, जितने भी प्लेटफॉर्म है पेमेंट संबंधित उनको, तो धीरे-धीरे लागू हो ही रही है। जो कि इससे पहले मैंने क्रेडिट के बारे में बताया था, जहां पर हंड्रेड रुपये का कैशबैक भी दिया जा रहा था और अब यहां पर phonepe की तरफ से लाया गया। जब आप गूगल सर्च करोगे phonepe safe card तो आपको दो नवंबर की काफ़ी सारे आर्टिकल मिल जाएंगे, जहां पर phonepe ने खुद ये बताया है कि भाई हम जो है safe card को लॉन्च किए हैं tokenization पेमेंट के लिए। तो आइए बताती हैं कि किस तरह से यह काम करती है। दोस्तों, हमेशा की तरह सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि phonepe एप्लीकेशन को अपडेट नहीं किए हैं तो प्ले स्टोर से आप अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद एप्लीकेशन को ओपन करना रहेगा। एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से ओपन होगा और इनका इंटरफेस चेंज हो चुका है, जिस पर एक डिटेल में हम वीडियो बनाकर दे रखे हैं कि कहां पर इनका ऑप्शन चला गया है मनी वाला और वॉलेट वाला, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्रोफाइल वाला पर क्लिक करना है, यहीं पर सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर व्यू ऑल पेमेंट मेथड की ऑप्शन आती है, तो जो भी कार्ड आप यहाँ पर सेव करके रखती हैं या फिर जो भी बैंक अकाउंट को लिंक करके रखती हैं यहाँ पर शो हो जाता है। और phonepe का वॉलेट भी दिखा दिया जाता, phonepe गिफ्ट कार्ड वाला ऑप्शन भी दिखा दिया जाता। तो जैसे यहाँ पर कार्ड सेव है, ठीक है, तो यहाँ पर कार्ड नंबर शुरुआत के चार डिजिट और लास्ट के चार डिजिट बताया गया, एक्सपायरी बताया गया। तो हम इस कार्ड को रिमूव पहले कर देते हैं, तभी तो आगे हम आपको safe card के तहत ऐड करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर ऐड, ऐड वाला ऑप्शन है ना, देख लो यहाँ पर ऐड न्यू वाला, तो ऐड न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कार्ड डिटेल पहले की तरह ही एंटर करना है। यहाँ पर वैलिड कब तक है वो एंटर करना है। सीवीवी नंबर, जो सीवीवी नंबर होता है वो कभी सेव नहीं होता, ये बात आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर ये चीज़ बताई गई है ना, सीवीवी नंबर इसलिए पूछा जा रहा है कि ऑटोमेटिक जो है दो रुपया आपसे कटेंगे, मतलब ये जो भी आप ऐड करोगे उसमें क्या होगा, एक ओटीपी आएगा और दो रुपया डेबिट होगा आपके कार्ड के माध्यम से, और ये जो दो रुपया है वो ऑटोमेटिक फिर से आपको रिवर्स कर दिया जाएगा, वापस कर दिया जाएगा। तो ये जो दो रुपया काटे जाते हैं ऑथेंटिकेशन के लिए काटे जाती हैं कि ये देखा जाता है कि आप ही का ये कार्ड है और यहाँ पर आप ऐड कर रहे हैं। लेकिन पहले क्या होता था कि किसी का कार्ड नंबर डालकर यहाँ पर सारा कुछ डालकर हम लोग ऐड कर पाते थे, लेकिन अब क्या होता है कि पहले वेरीफाई करना होता है। जैसे ही दो रुपया डेबिट होगा आपके कार्ड से, एक यूनिक नंबर, एक यूनिक कोड जनरेट हो जाएगा टोकन फॉर्मेट में, और वही टोकन फॉर्मेट में जो यूनिक कोड जनरेट होगा ना वो यहाँ पर सेव रहेगा। ऐसे आपको ऊपर से दिखेगा कि मेरा कार्ड सेव है, लेकिन कार्ड नंबर के जरिए ये सेव नहीं होता है। ये कार्ड नंबर के जरिए जो भी आप डिटेल देते हो, पहली बार पेमेंट कटता है ना, तो वो पेमेंट पहली बार इसीलिए कटता है ताकि आपका एक यूनिक कोड जनरेट कर सके, एक टोकन जनरेट कर सके, और वही टोकन यहाँ पर सेव होता है। तो अच्छे से समझ गए। अब हम यहाँ पर कार्ड डिटेल एंटर करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, ऐड पर क्लिक करेंगे। नीचे में इन्होंने लिख भी रखा है this card will be securely saved, यानी कि ये जो है सुरक्षित सेव होगा, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगा। होता है कि कभी लीक हो जाती है, और ऐसे ही phonepe ने बताया कि 80 मिलियन कार्ड हमारे पास सेव है, 80 मिलियन। चलिए यहाँ पर सारा डिटेल एंटर कर देते हैं। हमने यहाँ पर कार्ड डिटेल तो एंटर कर दिया है, ऐड पर हमें क्लिक करना है, ऐड पर भी हमने क्लिक कर दिया। अब देखिए प्रोसेसिंग ट्रांजेक्शन्स में चला गया है ये। पहले क्या होता था कि तुरंत से जो है यहाँ पर कार्ड सेव हो जाता था, लेकिन अभी जो है ट्रांजेक्शन्स के लिए गया है, जो कि आप देख सकते हैं एक ओटीपी रजिस्टर मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। तो जिस तरह से आप लोग पेमेंट करते हैं उसी प्रकार से ओटीपी दर्ज करके सबमिट करना है। तो मेरे पास ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ पर ओटीपी को डालेंगे, फिर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद ट्रांजेक्शन्स प्रोसेस में गया है, जो कि आप देख लीजिए, और यहाँ पर सक्सेसफुली ऐड हो चुका है, दो रुपया कट चुकी है, मैसेज भी मुझे मिल गया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सक्सेसफुली ऐड हो गया है इस प्रकार से। अब यहाँ पर कार्ड नंबर जरूर बताया जा रहा, शुरुआत के चार और लास्ट के चार, लेकिन ये जो सेव हुआ है वो टोकन सिस्टम से सेव हुआ है, एक यूनिक कोड जनरेट हुआ जो हमने पेमेंट किया, ट्रांजेक्शन्स किया, ओटीपी डाला उस दौरान, और वही यूनिक कोड के माध्यम से यहाँ पर सेव हुआ है। तो डिटेल में मैंने आपको बता दिया सेफ कार्ड के बारे में। आर्टिकल अगर रीड करना चाहे तो आप सर्च कर लीजिएगा गूगल पर, दो नवंबर को आर्टिकल डाली गई है, इनके तरफ से लॉन्च किया गया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, साथ ही rbi का यह कदम भी आपको अच्छा लगा होगा कि चलो अब जो है जो भी होगा, मतलब इस तरह के फ्रॉड तो नहीं होंगे सेफ कार्ड से, क्योंकि वहाँ पर डेटा हम लोगों का रहेगा ही नहीं कार्ड का, सिर्फ एक यूनिक कोड रहेगा, तो कौन जानने गया कि कौन से कार्ड की यूनिक कोड है। तो आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया। वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा ताकि वो चीज़ ये भी जान सके।
और यहाँ पर एक बात और बता दूं, अगर आपके पास रुपे कार्ड, वीज़ा कार्ड या फिर मास्टर कार्ड है, सारे में यहाँ पर आप कर सकते हैं। पेयू, रेजर पे, इनके साथ इनका पार्टनरशिप है, तो यहाँ पर उन सभी पर पेमेंट गेटवे पर ऑप्शन तो दे ही दिया गया है। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस करिएगा। कोई सवाल है वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।